आज की कहानी बात अठनी की प्रस्तुत कहानी में समाज में व्याप्त रिश्वत खोरी की ध्यान दिलाया गया है और इस कहानी में यह स्पस्ट किया गया कि अमीर वर्ग कितनी भी रिश्वत क्यों ना ले ले वे कभी भी पकड़ा नहीं जाता है और यदि कोई गरीब व्यक्ति होता है और यदि वह केवल अठनी की भी चोरी कर लेता है तो उसे अपराधी करार दे दिया जाता है अठनी होती है रुपे का आधा भाव यानि के पचास पैसे रसीला इंजीनियर बाबू जगत सिंग का नोकर था वह सालों से इंजीनियर बाबू जगत सिंग के यहां नोकर था उसे दस रुपे वेतन मिलता था उसकी तन्खवा कितनी थी दस रुपे गाउं में उसके बूढ़े पिता पतनी एक लड़की और दो लड़के भी थे इन सब का भार उसी के कंधों पर था इन सब के खर्चे उठाना भी उसे ही करना होता था इसलिए वह बार-बार अपने मालिक से अपनी तन्खवा बढ़ाने के लिए प्रार्थना किया करता था लेकिन हर बार इंजिनियर साहब कुछ न कुछ कहकर उसे टाल देते थे और कहते थे कि कुछ दिनों बाद उसकी तनख्वा बढ़ा देंगे लेकिन वह बार बार तनख्वा बढ़ाने की मांग करता और हर बार उसकी मांग ठुकरा दी जाती और इसके बावजूद भी वह नोकरी को छोड़ता नहीं था क्योंकि वह जानता था कि अमीर लोग किसी पर विश्वास नहीं करते हैं यहां पर रसीला वर्षों से नोकरी कर रहा था और कभी किसी ने उस पर कोई संदेह भी नहीं किया था दूसरी जगे भले उसे यहां से ज़्यादा तनखा मिल जाती लेकिन इस घर से ज़्यादा आदर नहीं मिलेगा यहीं सोच करके वह और किसी इस्थान पर जाना नहीं चाहता था रसीला का उनके ही पडोस में रहने वाले जिला मजिस्टेट सेख साहब के चौकीदार जो थे रमजान उससे गहरी दोस्ती थी दोनों आपस में अपना सुक दुक बांट लिया करते थे एक दिन रमजान ने रसीला को बहुत उदास देखा रमजान ने पूछा कि तुम इतने उदास क्यों हो और उसने उदासी का कारण जानने के लिए उसके सोगंद खाने के लिए कहा तब रसीला ने बताया कि उसका परिवार गाउं में रहता है और उस पर सभी की जिम्मेदारी है सभी का भार है और तनका उसे केवल दस रुपे मिलती है और पूरे भोजन के बाद भी घर का गुजारा पूरा नहीं हो पाता है उस पर गाउं से खताता है कि बच्चे बिमार है पैसे भेजो रसीला के पास गाउं भेजने के लिए पैसे नहीं थे और यही उसकी उदासी का कारण था तब रमजान कहता है कि वह सालों से अपने मालिक के यहां काम करता है तो कुछ रुपे मांग सकता है रसीला रमजान को बताता है कि उसने मांगे थे लेकिन मालिक ने रुपे देने से मना कर दिया रमजान ने अपने दोस्त की परेशनी देखी और पांच रुपे उसे दिये रसीला ने धीरे धीरे करके साड़े चार रुपे कारण तो चुका दिया यानि जो उसने उधार लिये थे साड़े चार रुपे वो तो चुका दिये और अठनी बागी रहे गई थी एक दिन रसीला को अपने मालिक के रिश्वत लेने की बात का पता चलता है रसीला ने जब रमजान को यह बात बताई कि उसके मालिक जगत सिंग ने 500 रुपे की रिश्वत ली है तो इस पर रमजान ने कहा कि यह तो कुछ भी नहीं है उसके मालिक सेख साहब तो जगत सिंग के भी गुरू है उन्होंने भी आज एक सिकार फासा है हजार से कम में सेख साहब नहीं मानेंगे यहनी कि हजार रुपे रिश्वत तो लेंगे इस तरह दोनों के ही मालिक रिश्वत खूर थे रसीला वर्षों से इंजिनियर जगत सिंग का नोकर था लेकिन उसने कभी भी बेईमानी नहीं की थी करन तो इस बार यह सुनकर के वरिश्वत लेते हैं भूल बस अपना अठनी का कर्ज चुकाने के लिए अपने मालिक के लिए पाँच रुपे की जगे उसने साड़े चार रुपे की मिठाई खरी दी और बची हुई अठनी रमजान को दे करके अपना कर्ज चुका दिया इसी आरोप में रसीला के उपर इंजीनियर जगत सिंग ने मुकदमा दायर कर दिया था रसीला का मुकदमा इंजीनियर जगत सिंग के पडोसी सेख सलीमुदिन जिला मजिस्टेट की अदालत में पेश हुआ जिला मजिस्टेट सेख साहिब अठनी के मामुली अपराद के लिए उसे छे महीने की सजा सुनाते हैं और रुमाल से अपना मुझ पोश्टे हैं यह वही रुमाल था जिसमें बांद का रिश्वत के रुपे सेख साहब ने स्विकारे थे जब जिला मजिस्टेट अठनी के मामुली अपराद के लिए उसे छे महीने की सजा सुनाते हैं तो रमजान का क्रोध उबल पड़ता है क्योंकि वह जाता था कि फैसला करने वाले सेख साहब और आरोप लगाने वाले जगत बाबु दोनों बहुत बड़े रिश्वत खोर ह लेकिन उनका अपराद दबा होने के कारण वे सभ्य कहलाते हैं और एक गरीब को मामुली अपराद के लिए करता है झाल झाल